Hello Rohan, welcome to Electrical Engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग PSPCL-JE that means Punjab State Power Corporation Limited का पार्ट टू that means हम लोग पेपर टू डिस्कस करने वाले हैं। देखिए 18th of December 2019 को जो पेपर हुआ था उसमें Shift 1 में एक पेपर हुआ था, ठीक है, और Shift 2 में एक पेपर हुआ था। आज के सेशन में हम लोग जो Technical क्वेश्चंस पूछे गए थे 70 क्वेश्चंस, वो हम लोग एज it is discuss करने वाले विद their detail solutions. ये हमारा एक नया सेशन यहाँ पे, इसलिए मैंने एक नया टैग आपके लिए इंक्लूड किया है, तो ध्यान में रखिएगा ये जो सभी प्रश्न आपको एग्जामिनेशन में पूछे गए थे। आपको मैं बता दूं, हमने प्रीवियसली जो फर्स्ट शिफ्ट का जो क्वेश्चंस थे 70 क्वेश्चंस Technical के और 30 क्वेश्चंस Non Technical के हमने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड कर दिए। काफ़ी अच्छा रिस्पांस हमें एक ही दिन के अंदर मिला। उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग आज के Shift 2 का, जैसे हमने कल पूछा था कि Shift 2 का क्वेश्चन पेपर चाहिए या नहीं चाहिए, उसी को जो रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स को ध्यान में रखते हुए हम लोग आज के सेशन में भी 70 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले। अगर आज का सेशन का भी Non Technical क्वेश्चन आपको चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा। जस्ट लाइक हमने थर्टी क्वेश्चन जो Non Technical के क्वेश्चन थे हमारे नए चैनल COACHIFY पे अपलोड करा दिए, उसी तरीके से आज के सेशन का भी जो रिमेनिंग थर्टी क्वेश्चन है Non Technical वो मैं हम लोग डिटेल सोल्यूशन के साथ में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। अगर ये सेशन आपने नहीं देखा होगा तो जाके तो प्लीज़ उसको जाके देखिएगा, इसको आई बटन पे आपको लिंक प्रोवाइड करा देता हूँ, या फिर सेशन के एंड में जो भी आपको एंड स्क्रीन देखेगा वहाँ पे आप क्लिक करके इसको जाके देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है दोनों भी सेशन। देखिए सेवेंटी क्वेश्चन प्लस थर्टी क्वेश्चन ऐसे मिलाते हुए कंप्लीट हंड्रेड क्वेश्चन का एक पेपर हो जाता है, जो Shift 1 का पेपर हुआ था 18 दिसंबर 2019 का। आज हम लोग Shift 2 का that means 18 दिसंबर 2019 का जो Shift 2 का पेपर हुआ था हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं with our very first question. देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, which of the following type of DC generator is most suitable as a booster. इसमें से कौन सा एक डीसी जनरेटर है जो हम लोग बूस्टर करके काम करते हैं, तो वो आता है हमारा सीरीज जनरेटर। ध्यान में रखिएगा सीरीज जनरेटर है हमारा जो हम लोग एज अ बूस्टर करके भी वर्क करते हैं। इसको हम लोग जो वोल्टेज ड्रॉप के लिए कॉम्पेंसेट करने के लिए भी यूज़ होता है हमारे फीडर के अंदर, ठीक है, जो कि डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हम लोग उसको यूज़ करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो डीसी जनरेटर हम लोग एज अ बूस्टर करके भी, जो डीसी सीरीज जनरेटर है हम लोग एज अ बूस्टर करके भी यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर था। देखिए ये भी सेशन मैं आपको ट्राई करूंगा कि जल्दी से जल्दी वन आवर के अंदर आपके सेवेंटी क्वेश्चन कवर अप हो जाए, सो that आप इसको क्विकली एनालाइज कर सको, ठीक है। Then the next question is question number two. A magnetizing force of 800 ampere turns per meter will produce a flux density of dash in the air. एक मैग्नेटाइजिंग फोर्स है 800 ampere turns per meter, वो फ्लक्स डेंसिटी कितना प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। आपको इसमें H का वैल्यू गिवन है, H is 800 ampere turns per meter का ये वैल्यू गिवन है हमारे पास, ठीक है। म्यू आर का वैल्यू गिवन है, रिलेटिव परमेबिलिटी जो हमारी वन है एयर के साथ में। एब्सोल्यूट परमेबिलिटी क्या रहती है हमारी म्यू जीरो, वो रहती है हमारी four pi into ten raise to power minus seven henry per meter, ठीक है। ये हो गया हमारी एब्सोल्यूट परमेबिलिटी। अब आपको मैं आपके जो मैग्नेटाइजिंग फोर्स रहेगा वो कित वो क्या रहेगा हमारा B is equals to mu H, ठीक है। तो हमारा जो सॉरी जो मैग्नेटाइजिंग फोर्स हमारे पास ऑलरेडी गिवन है, हमारे पास फ्लक्स डेंसिटी की फाइंड आउट करनी है, that means flux density B that means weber per meter square जिसको जिसमें हम लोग मेजर करते हैं, ठीक है। आपको पता ही होगा वेबर पर मीटर स्क्वायर में हम लोग फ्लक्स डेंसिटी को मेजर करते हैं, उसको हम लोग कैसे तरीके से फाइंड आउट कर पाएंगे। तो म्यू जो है यहाँ पे इसमें क्या हो जाएगा, इस म्यू को परमेबिलिटी के लिए mu zero into mu R से हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम लोग बी का वैल्यू सबसे ईजिली निकाल पाएंगे। B will be equals to one into four pi into ten raised to power minus seven multiplied by हमारे पास एच का वैल्यू कितना है, वो है हमारे पास एट हंड्रेड एम्पियर टर्न्स मीटर, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आ जाता है nearly, nearly approximate one point zero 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 something into ten raised to power minus three. तो ये माइनस थ्री को अगर हम लोग कंसिडर कर लेते हैं तो ये हमारा मिली वेबर में आ जाएगा, वन मिली वेबर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हैं हमारा next question, a function of steel wire A C S R conductor is. देखिए स्टील वायर जो ए सी एस आर कंडक्टर में यूज होता है वो हम लोग एडिशनल मैकेनिकल स्ट्रेंथ देने के लिए हम लोग उसको यूज करते हैं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रीइंफोर्स जिसको हम लोग कहते हैं, ये बीच में एल्यूमिनियम, अ, स्टील का रीइंफोर्सिंग रहता है, उसके सराउंडिंग में हमारे पास इसके जो एल्यूमिनियम के कंडक्टर्स रहते हैं, ठीक है। ये एल्यूमिनियम हो गया और ये हो गया स्टील, ठीक है। तो ये बीच का जो स्टील का पोर्शन रहता है ये हमारा मैकेनिकल स्ट्रेंथ के लिए रहता है ए सी एस आर कंडक्टर में। Next question is Buchholz relay is essential for protection against transformer. देखिए बुकोज रिले जो स्लो डेवलपिंग इंटरटर्न फॉल्ट है इसके लिए हम लोग उसको यूज करते हैं, स्लो डेवलपिंग फॉल्ट्स के लिए। ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। The direction of rotation of DC motor can be determined by. देखिए डीसी मोटर का एक क्वेश्चन हमने ऑलरेडी कवर करा है। डीसी मोटर का जो रोटेशन रहता है डायरेक्शन वो हम लोग फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से पता करते हैं, और अगर हमारा डीसी जनरेटर की अगर हमारे पास बात की रही थी, ठीक है, तो हम लोग फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल से हम लोग उसकी जो डायरेक्शन है रोटेशन की वो उसको पता कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। The next question is question number six, merge price protection scheme is the one from. ठीक है, मर्ज प्राइस प्रोटेक्शन ये है part of a differential protection है, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अल्टरनेटर के लिए जो मोस्ट और सीवियर आउटकम रहता है फॉल्ट का वो रहता है हमारा स्टेटर का, तो इसीलिए हम लोग डिफरेंशियल प्रोटेक्शन अल्टरनेटर के लिए ये यूज़ करते हैं, इसको हम लोग कहते हैं merge price circulating current protection system, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। The damping torque in a moving coil instrument is caused by. देखिए डैम्पिंग टॉर्क जो है मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट में वो किससे बनता है, किससे आता है, वो रहता है हमारा एडी करंट के द्वारा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए इसके लिए मैंने आपका चार्ट प्रेजेंट किया है, air friction damping, fluid friction, eddy current damping और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग। हम लोग उसमें कौन से इंस्ट्रूमेंट पर्टिकुलरली यूज़ करते हैं, ठीक है, जैसे एडी करंट डैम्पिंग के लिए बी एम एम सी हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग के लिए हम लोग फ्लक्स मीटर ये इंस्ट्रूमेंट में हम लोग इसको डैम्पिंग यूज़ करते हैं। तो ये आपको चार्ट जो है ध्यान में रखना होगा, इंपॉर्टेंट है। तो मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट में हम लोग एडी करंट डैम्पिंग ये यूज़ करते हैं। डैम्पिंग आपको पता ही होगा किसके लिए रहता है। देखिए जो पॉइंटर हमारा कभी कभार ऑसिलेट होता रहता है, ठीक है, इस देखिए ये एक डायरेक्शन है और एक यहाँ पे ऑसिलेट होता रहता है, ठीक है। तो हमें एक स्टेडी स्टेट लाने के लिए इस डैम्पिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट रहती है, ठीक है। मान लो यहाँ पे पॉइंट वन है और यहाँ पे पॉइंट टू है, तो आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता थी, अगर ये ऑसिलेट होता रहेगा इस तरीके से तो इसको डैम्पन आउट करने के लिए कांस्टेंट एक जगह लाने के लिए डैम्पिंग टॉर्क की जरूरत रहती है, ठीक है।
The cross sectional area of a conductor for house wiring is what. देखिए cross sectional area house wiring के लिए कितना रहता है, किसमें हम लोग मेजर करते हैं, usually expressed in, that means हम लोग किसमें मेजर करते हैं, हर्ट्ज में, एम एम में, सेंटीमीटर थे। देखिए एरिया की बात करिए तो सिंपल है, M M M square, M M square का इसका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। हर्ट्ज किसमें, हर्ट्ज के लिए हम लोग क्या, ये किसका यूनिट है, ये हमारा फ्रिक्वेंसी का यूनिट है, ध्यान में रखिएगा। Trash rack, forebay, surge tank, spillway are the terms involve with. देखिए अगर आपने पावर स्टेशन को अच्छी तरीके से पढ़ा होगा तो आपको इजीली आ जाएगा। ये जो है हमारे हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट के इक्विपमेंट है, trash rack, forebay, surge tank, spillways, these all are connected to the, that means considered, और we can say these are the terms which are related for the hydroelectric power plant. That means ये जो trash rack, forebay, surge tank, spillways, these are all involved in a, these are all different terminals या फिर डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज जो यूज होती है हमारी हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट में। देखिए सर्ज टैंक का भी इसका मीनिंग होता है, उसका डिफरेंट यूज़ होता है, वो हम लोग आगे चल के कभी डिस्कस करेंगे, ठीक है, डिटेल में। ओके, फॉरबे, स्पिलवे, ये सारी चीज़ें एसोसिएटेड रहती है हमारे हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट से। In which of the following looping construction of the C language. देखिए ये सी लैंग्वेज पे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए PSPCL-JE के एग्जामिनेशन में। ये सी लैंग्वेज को अगर आपको डिटेल में पढ़ना होगा तो हमें प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, क्योंकि हम लोग आज के सेशन में ये सारी चीज़ें डिस्कस नहीं कर पाएंगे, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, in which of the following looping construct of the C language the body of a loop is executed at the least once. इसमें से कौन से लूपिंग कंस्ट्रक्ट में जो बॉडी रहती है एटलीस्ट एक बार एग्जीक्यूट होती है, तो वो रहती है हमारे do while construct में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। In IP class C address the three higher order of the bits of the first octet are set to. देखिए क्लास सी एड्रेस में जो रहते हैं पहले तीन जो that means the three higher order bits जो रहते हैं पहले फर्स्ट ऑक्टेट के, वो रहते हैं हमारे वन वन जीरो सेट किए जाते हैं, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। क्लास सी में जो हमारा वन वन जीरो यहाँ पे फिर हमारा नेटवर्क रहता है और फिर हमारे पास यहाँ पे होस्ट रहता है, ठीक है, एट बिट का, ओके, या फिर ट्वेंटी वन बिट का यहाँ पे नेटवर्क के लिए असाइन किया जाता है। तो जो फर्स्ट थ्री, फर्स्ट जो ऑक्टेट रहते हैं वो किस पे सेट किए जाते हैं, वो वन वन जीरो पे सेट किए जाते हैं। उसी तरीके से क्लास बी में वन जीरो पे सेट किए जाते हैं, क्लास ए में जीरो पे, क्लास डी में वन ट्रिपल वन जीरो, इस तरीके से जो फर्स्ट ऑक्टेट है इसको सेट किया जाता है। क्लास ई में क्या रहता है, चारों भी वन रहते हैं, ठीक है। इसका चार्ट मैं जल्दी से जल्दी अपलोड कर दूंगा। I hope, अ, मुझे आपकी काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट भी है प्रीवियस सेशन में, ठीक है, जो ये रहते हैं हमारे पास class addresses of IP addresses, internet protocol addresses कहते हैं, अ, इंटरनेट से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी से, ठीक है। इसका चार्ट मैं जल्दी से जल्दी TELEGRAM Channel पे अपलोड करा दूंगा। Which of the following options is true for the given circuit. देखिए इसमें से कौन सा, अ, इस सर्किट के लिए ऑप्शन है करेक्ट रहेगा, ठीक है। तो ये है हमारा no current in the loop, option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए इसमें नो करंट रहेगा क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अगर हम लोग केवीएल अप्लाई करते हैं इस सर्किट में तो हमारे पास किस तरीके से मिलेगा, forty minus twice of I one Minus four of I one minus forty is equal to zero. तो I one का जो वैल्यू होता है वो हमारा ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, ज़ीरो एम्पेयर। तो इसमें इस लूप में कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान में रखने वाली बात है कि जो हमारे इक्वेशन में I one and I two जो है दोनों भी इक्वल है, ठीक है, और वो इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, ठीक है, इसलिए इसमें से कोई भी करंट नहीं रहेगा। An overexcited synchronous motor at a no load acts as, overexcited synchronous motor, synchronous motor no load पे कैसे एक्ट करती है, तो वो एज अ कैपेसिटर करके वर्क करती है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सिंक्रोनस मोटर को हम लोग as a power factor correction device करके भी यूज़ करते हैं, तो जब हम लोग उसको ओवर एक्साइट करते हैं तो वो एज अ कैपेसिटर करके वर्क करते हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये ध्यान में रखना होगा, सिंक्रोनस मोटर हमारे तीनों भी पावर फैक्टर पे वो ऑपरेट कर सकती है, ठीक है। अगर हमारा फील्ड जो है सिंक्रोनस मोटर का अंडर एक्साइट है तो हमारा पावर फैक्टर लैगिंग रहेगा और वह एज अ वो इंडक्टर करके वर्क करेगी, और उसका फील्ड है वो अगर ओवर एक्साइटेड रहा, ठीक है, तो एज अ कैपेसिटर करके वो काम करेगी, ठीक है। Who among the following was the founder of World Wide Web? World Wide Web के इसमें से कौन से जो साइंटिस्ट है वो फाउंडर है, तो टिम बर्नर्स ली इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Option C Tim Berners Lee इसके फाउंडर है डब्ल्यू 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 के, that means World Wide Web के, ठीक है। टिम कुक, मार्क जकरबर्ग तो आपको पता है फेसबुक है, और ये टिम कुक भी आपको पता है एप्पल के, ओके, सीईओ है जो अभी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है एप्पल के। Which, which test is used in determine the magnetizing impedance of a transformer? Magnetizing impedance को पता करने के लिए हम लोग कौन से टेस्ट को आ, काम में लेते हैं, तो है हमारी option D open circuit test. We use open circuit test to determine the magnetizing impedance, important है। In electrical wiring the fuse should be placed. देखिए फ्यूज जो रहता है हमारा वो किस में हम लोग प्लेस करते हैं इलेक्ट्रिकल वायरिंग के अंदर, तो हम लोग लाइव या फिर फेज वायर में हम लोग इसको इंसर्ट करते हैं, ठीक है। ये अगर हमने यहाँ पे बल्ब लगा दिया और ये हो गया हमारा न्यूट्रल, तो this is always connected in a phase terminal, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। The D type of flip flop is modified as a S R flip flop with the addition of an inverter. What does the letter D mean? देखिए एक डी फ्लिप फ्लॉप को हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं एस आर फ्लिप फ्लॉप में एज हम लोग इन्वर्टर अगर हम लोग ऐड करते हैं, तो इसमें डी that means क्या होता है, delay flip flop, okay. Option A इसका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The following difficulty of a radial system can be overcoming by overcome by ring system. कौन सी इसमें से जो डिफिकल्टी है रेडियल सिस्टम की जो ओवरकम की जाती है रिंग सिस्टम में, या मतलब जो ऑप्शन में हमारे पास जो यहाँ पे चार गिवन है वो हमारे डिफिकल्टीज है रेडियल सिस्टम की, इसको ये रिंग मेन सिस्टम जो है रिंग सिस्टम ओवरकम करता है। तो ये है हमारा voltage is affected at much far away load from the substation. Substation के जो फार अवे एंड का लोड रहता है वहाँ पे वोल्टेज अफेक्ट होता है रेडियल सिस्टम में, और ये ओवरकम की जाती है रिंग मेन सिस्टम में, ठीक है। और ये जो है उसमें वोल्टेज अफेक्ट नहीं होता, ठीक है।
Then the next question is question number 20, voltage regulation due to Ferranti effect may be what. Voltage regulation जो रहता है फेरेंटी इफेक्ट में वो किसके कारण रहता है या फिर वो क्या रहता है, इट मे बी, देखिए नेगेटिव रहता है, पॉजिटिव रहता है, तो ये रहता है हमारा नेगेटिव। जो वोल्टेज रेगुलेशन रहता है due to Ferranti effect it is negative, important है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, और फेरेंटी इफेक्ट में आपको पता है रिसीविंग एंड का जो वोल्टेज है वो ज़्यादा रहता है as compare to the sending end. Next question is the efficiency of a transformer is maximum when. जो ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी है मैक्सिमम कब रहती है, जब हमारे copper losses equals to iron losses हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को दिक्कत गई है, copper losses equals to iron losses है तो सिर्फ directly iron losses equals to copper loss consider कर लेते, नहीं ऐसा नहीं है। जो कॉपर लॉसेस रहते हैं उसको आपको आयरन लॉस ही कंसिडर करना पड़ेगा। मान लो आयरन लॉस हमारे पास 300 वाट है तो कॉपर लॉस भी आपके 300 वाट जब हम लोग कंसिडर करेंगे तभी जाके आपका ट्रांसफार्मर मैक्सिमम एफिशिएंसी पे वर्क करेगा। इंपॉर्टेंट है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। तो ये काफ़ी सारे छोटे से छोटी छोटी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताता हूँ, इससे आपके एग्जामिनेशन में जो कन्फ्यूजन रहती है वो आपके यहाँ पे क्लियर हो जाती है, ठीक है। Next question is, if the current through the coil having an inductance of 0.5 Henry is reduced from the 5 amperes to 2 amperes in a 0.05 seconds, calculate the mean value of EMF induced in the coil. अगर हमारा करंट जो है कॉइल में से जो इंडक्टेंस है हमारे पास 0.5 हेनरी का, वो रिड्यूस किया गया 5 एम्पियर से लेकर 2 एम्पियर में 0.05 सेकंड में, तो हमारे पास मीन वैल्यू फाइंड आउट करनी है EMF induced in the coil. देखिए मीन वैल्यू हम लोग फाइंड आउट कैसे करेंगे, देखिए अगर हमारे पास ये ईएमएफ जो रहता है इंड्यूस होता है हमारे कॉइल में या फिर इंडक्टर में, हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, E will be equals to L D I by D T. Okay, तो डी आई क्या हो गया हमारा फाइनल वैल्यू ऑफ करंट, ठीक है। डी आई को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, final value minus initial value of current, और डी टी को that means final minus initial, ठीक है। तो ये सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। एल का वैल्यू कितना है हमारे पास, डी आई का वैल्यू तो हम लोग निकाल लेते हैं। I have to change the colour so that you won't get confuse, ठीक है। डी आई का वैल्यू हम लोग सबसे पहले निकाल लेते हैं, करंट फाइनल माइनस इनिशियल करना पड़ेगा हमें, ठीक है। दैट मीन्स फाइव माइनस टू, ये आ जाएगा हमारा थ्री एम्पियर, ठीक है, माइनस थ्री एम्पियर, ओके। देखिए फाइनल, देखिए माइनस थ्री यहाँ पे कैसे आएगा, क्योंकि आपको हमारे पास गिवन है fi-, final value of current and initial value of current. Final value कितनी है, टू एम्पियर, ठीक है, टू एम्पियर माइनस हमें फाइव एम्पियर करना पड़ेगा, ठीक है। मैंने आपको प्रीवियसली रिवर्स लिख दिया था, बट आपको समझने के लिए समझा देते हैं। ये फाइनल वैल्यू होगी और ये हो गया हमारी इनिशियल वैल्यू, तो माइनस थ्री एम्पियर हमारा ये करंट आ गया, चेंज इन करंट। और डी टी का वैल्यू कितना आ जाएगा, सेम डी टी का वैल्यू कितना रहेगा, zero point zero five final minus initial. Initial कितना था, जीरो था, तो zero point zero five second will be our D T का value, and L is already given as a point five, तो will substitute this values and will get the E M F. तो point five multiplied by minus three upon यहाँ पे पॉइंट जीरो फाइव सेकंड्स यहाँ पे हम लोग सब्सटीट्यूट करके, ठीक है, इसका वैल्यू आता है minus thirty volt. I hope आपको समझ में आया होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Okay, I hope आपको समझ में होगा। देखते हैं हमारा next question. A megger is an instrument that gives a reading in. देखिए मेगर किसके लिए ये इंस्ट्रूमेंट रहता है, ये रहता है हमारा हाई रेजिस्टेंस मेजर के लिए हम लोग, या फिर इंसुलेशन रेजिस्टेंस को मेजरमेंट के लिए इसको यूज़ करते हैं। इंसुलेशन रेजिस्टेंस के मेजरमेंट के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। और ये हमारा इंसुलेशन रेजिस्टेंस किसमें हम लोग मेजर करते हैं, ओम्स में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो और ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना रहता है मेगर का, वो रहता है हमारा 50 वोल्ट से लेके 100 वोल्ट तक। ठीक है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी होगी। और ये जो इंपॉर्टेंट है, ये आपका किसी हैंड क्रैंक या फिर डीसी जनरेटर भी हम लोग इसमें यूज़ करते हैं, ये आपको ध्यान में रखना होगा। Which of the following is a client server protocol for transmitting files between computers on the internet over TCP/IP con-, uh, TCP/IP connection? जिसके TCP/IP connections के ऊपर देखिए क्या होता है कि जो क्लाइंट सर्वर प्रोटोकॉल हम लोग कौन सा यूज़ करते हैं, अगर हम लोग फाइल्स को ट्रांसफ़र कर रहे हैं बिटवीन कंप्यूटर्स तो उसमें हम लोग एफ टी पी ये प्रोटोकॉल यूज़ करते हैं। एफ टी के, एफ टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, file transfer protocol. Option C इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर है। देखिए मैं बता दूं, अगर आप, अ, कंप्यूटर अवेयरनेस के MCQs को प्रिपेयर करना चाहते हो तो जो हमारे कंप्यूटर अवेयरनेस का एक मैराथन चैनल, मैराथन अपलोड किया है हमारे नए चैनल COACHIFY पे, उसको जाके देखिएगा, 3 आवर्स का एक मैराथन है, उसको आप अच्छी तरीके से टाइम स्पेंड करके देखिएगा, आपका एक ही टाइम पे आपको कंप्यूटर अवेयरनेस सारी चीज़ें मैं उसमें एक्सप्लेन करा दिया, आपको उसके बाद कोई भी बुक खोलने की ज़रूरत नहीं रहेगी, वो काफ़ी मोर देन इनफ है आपकी जेई लेवल के examination as as well as A level के एग्जामिनेशन के लिए। और अगर आप बैंकिंग एस्पिरेंट्स हो तो उसके लिए तो डेफिनेटली वो यूजफुल ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 25। A three phase induction motor runs at almost 1000 RPM at a no load and a 950 RPM at a full load when supplied with a power from 50 hertz three phase line, the frequency of the rotor voltage is what? देखिए क्वेश्चन समझा देता हूँ। एक हमारे पास थ्री फेज इंडक्शन मोटर है जो रन होती है ऑलमोस्ट 1000 RPM पे नो लोड पे और 950 RPM पे फुल लोड पे। जब हम लोग सप्लाई करते हैं पावर 50 हर्ट्ज थ्री फेज लाइन से, तो हमारा फ्रीक्वेंसी कितना होगा रोटर वोल्टेज का, फ्रीक्वेंसी ऑफ रोटर वोल्टेज कितना होगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, स्लिप हमारा कितना हो जाएगा इस केस में, 1000 माइनस 950 अपॉन 1000, ये आ गई हमारी स्लिप के वैल्यू 0.05, परसेंटेज में हमने नहीं निकाला। तो ये स्लिप का वैल्यू आने के बाद, और आपको पता होगा जो फ्रीक्वेंसी रहता है रोटर का वो रहता है slip times of supply frequency 50, supply frequency कितनी है हमारे पास 50 हर्ट्ज है, तो 0.05 multiplied by 50 will be 2.5 hertz. Option B will be correct answer in this case. I hope आपको समझ में आया होगा। देखते हैं अभी हमारा next question, question number 26। 1 kilowatt hour of electrical energy is same as what? देखिए 1 kilowatt of hour of electrical energy same as 36 into ten raised power कितना, 5 जूल्स।
इंपॉर्टेंट है। Thirty six into ten power five joules मतलब होता है one kilowatt hour of energy, important है। और one kilowatt of energy, one kilowatt of energy equals to what, thousand watt होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। Okay, one kilowatt is equals not hour, one kilowatt equals to कितना होता है, थाउजेंड वाट, इंपॉर्टेंट है। और one kilowatt hour of electrical energy मतलब होता है thirty six into ten power five joules, important है। और जूल किसका ये यूनिट है, ये ऐसा यूनिट है इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। The CRT display is made up of small picture elements called pixels. देखिए CRT में छोटे छोटे पिक्सल्स रहते हैं। The dash pixels, the dash images clarity और resolution of the display. That means यहाँ पे जो fill in the blanks given है इसका मीनिंग क्या है मैं समझा देता हूँ। इसका मीनिंग क्या है, जितने स्मॉलर हमारे पिक्सल्स रहेंगे, ठीक है, जितने स्मॉलर पिक्सल रहेंगे उतना ही हमारा क्लैरिटी ज़्यादा रहेगा। आप अगर पिक्सल इतने बड़े रहेंगे और यहाँ पे इसके इमेजेस बनी है तो इसका क्लैरिटी कम रहेगा। जितने छोटे छोटे पिक्सल्स रहेंगे उतने हाई डेफिनेशन हमारा ज़्यादा ज़्यादा रहता है, ठीक है। I hope आपको समझ भी आया होगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। If the flux of a DC motor is approach to zero, अगर हमारे डीसी मोटर के फ्लक्स जीरो हो जाएंगे तो मोटर है will it will tend to run at infinite speed. देखिए ये वो हमारा इनफाइनाइट स्पीड पे रन होने के लिए वो अप्रोच करेगी कोई, ठीक है, मोटर। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा, क्योंकि आपको पता है E B is directly proportional to N phi होता है, तो एन that mean speed किससे प्रोपोर्शनल रहता है, one by phi. Okay, option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। In RLC series circuit at a resonance frequency, the voltage across the resistance is what? RLC series circuit में रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे जो वोल्टेज रहता है हमारा रेजिस्टेंस पे वो क्या रहता है, it is equals to the applied voltage. RLC series circuit में हमारे पास क्या रहेगा, एक रेजिस्टेंस रहेगा, एक इंडक्टर और हमारे पास कैपेसिटर रहेगा। ये हो गया हमारा RLC series circuit resonance condition में। तो जो वोल्टेज रहेगा हमारा, voltage across resistance is equal to the applied voltage, क्योंकि दोनों भी कैंसिल आउट करेंगे एक दूसरे को, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। और इंपिडेंस जो रहता है हमारे रेजोनेंस पे सीरीज सर्किट के लिए वो रहता है हमारा मिनिमम, ठीक है। मैं और जो पैरेलल अगर हमारे पास पूछा गया पैरेलल रेजोनेंस सर्किट के लिए जो इंपॉर्टेंस रहता है हमारा वो हमारा मैक्सिमम रहता है। कुछ इसका चार्ट भी है, मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। करंट हमारा जो रहता है सीरीज़ के लिए, ठीक है, सीरीज़ के लिए रहता है हमारा मैक्सिमम और पैरेलल के लिए इसका मिनिमम रहता है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी। सीरीज आरएलसी सर्किट में जो रेजोनेंस सर्किट रहता है, सीरीज रेजोनेंस सर्किट, वो वोल्टेज को मैग्नीफाई करता है, ऐसा भी आपको पूछा जा सकता है। और अगर आपको पैरेलल पूछा गया तो हमारे करंट को मैग्नीफाई करता है, ठीक है। उसको हम लोग एज अ एक्सेप्टर सर्किट भी कहते हैं सीरीज सर्किट को, और पैरेलल को हम लोग रिजेक्टर सर्किट भी कहते हैं। दोनों भी यूनिटी पावर फैक्टर पे ऑपरेट होते हैं रेजिस्टेंस पे। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा।
The generation of hydroelectric power plant does not depend upon, hydroelectric power जो है किस, उसका जनरेशन किस पे डिपेंड नहीं करता है, इसमें से कौन से, तो है हमारा efficiency of the evaporator. Evaporator की एफिशिएंसी पे इसका हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर जनरेशन है हमारा डिपेंड नहीं करता है। बाकी तीनों भी specific weight of the water, rate of flow of water और height of a head water, water head का इस पे अफेक्ट आता है, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अमाउंट ऑफ, अ, जो रहती है हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो कि जनरेट करते हैं हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट से, वो रहती है हमारे E is equals to K times of zeta Q into H into eta, ठीक है। तो ये K times of gamma Q H into eta, तो ये सारी चीज़ें टर्म्स ध्यान में रखना होगा कि आपको specific weight, rate of flow of water, height of water है, इन तीनों पे डिपेंड करते हैं generation of hydroelectric power. Next question is which of the following CPU register contains the address of the next instruction to be fetched from the main memory when the previous instruction has been successfully completed. इसमें से कौन सी, which of the following CPU register, इसमें से कौन सा CPU register हमारे नेक्स्ट इसका एड्रेस रखता है। तो आपको सिंपल ध्यान में रखना होगा, काफ़ी आसान सा आंसर है इसका, प्रोग्राम काउंटर। प्रोग्राम काउंटर ही ऐसा एक यूनिट है जो हमारा एड्रेस को, जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन हम लोग फेच करेंगे मेमोरी से, उसको हमारा उसका एड्रेस स्टोर करके रखता है। Option D will be correct answer in this case. How many different symbols are used in a base and number system. देखिए इसमें से कितने बेस, अ, डिफरेंट सिंबल है बेस एंड नंबर सिस्टम हम लोग इसको यूज, यूज करते हैं। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, it is N only. A generation station has an average demand and a maximum demand of 48,000 kilowatt and 96,000 kilowatt. Plant capacity factor given है, तो हमारे पास इंस्टॉल्ड कैपेसिटी कितनी होगी पूछा गया है। सिंपल है, देखिए एवरेज डिमांड हमारे पास गिवन है जो कि 48,000, मैक्सिमम डिमांड हमारे पास गिवन है 96,000, प्लांट कैपेसिटी फैक्टर है 0.48। तो यहाँ पे प्लांट कैपेसिटी कितनी होगी, ओके, वो मैं हम लोग निकाल लेते हैं। Plant capacity will be average demand upon plant capacity factor. तो प्लांट कैपेसिटी हम लोग निकाल लेंगे इसके, वो हो जाएगा 48,000 अपॉन 0.48, तो ये हो जाएगा हमारा 1 लाख, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। सो देखते हैं अभी हमारा next question, question number 34। The net electromotive force around a closed circuit loop is equals to the sum of potential drops around the loop. This law is called as. देखिए ये हमारा किरचॉफ सेकंड लॉ होता है, ठीक है। जो नेट इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है हमारे एनी क्लोज लूप सर्किट पे वो इक्वल रहता है sum of the potential drop around the loop. KCL का लॉ है, that means KVL हम लोग, अ, किरचॉफ्स का सेकंड लॉ है, ठीक है। सेकंड लॉ हमारा ये कौन सा है, केवीएल है, स्पेसिफिक के लिए बोला गया, ध्यान में रखिएगा। फर्स्ट लॉ रहता है हमारा केसीएल और सेकंड लॉ रहता है हमारा केवीएल। और जो केवीएल रहता है, ठीक है, सेकंड लॉ ये हमारा रहता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के, एनर्जी के ऊपर बेस्ड, ठीक है।
Which of the following edition of a Windows 7 operating system does not have a Aero Glass graphical user interface? देखिए ये काफ़ी थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिया था। ये एरो ग्लास हम लोग यहाँ पे हम लोग एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे। एरो ग्लास that means आप कोई भी विंडो ओपन करते हैं तो उसमें आपको एनिमेशन देखने को मिलते हैं स्लाइड्सली स्लाइटली। तो इसमें से कौन से विंडोज 7 में हमारा arrow glass graphical user interface नहीं था, तो वो स्टार्टर इसमें नहीं था। बाकी एंटरप्राइज में, प्रोफेशनल में और होम प्रीमियम में इसमें arrow glass graphical user interface उसमें था। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Which of the following graphics gate logic gate can be used to implement the functionality of any logic gate? इसमें से कौन से लॉजिक गेट को हम लोग बाकी के लॉजिक गेट को डेवलप करने के लिए यूज़ करते हैं, तो हमारा नैंड और नॉर होते हैं। तो ऑप्शन में यहाँ पर नैंड गिवन है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नैंड। ध्यान में रखना होगा NAND and NOR are the universal logic gates. देखते हैं हमारा next question. The three resistance of a three ohms each are connected in a delta. अगर हमने तीन रेजिस्टेंस डेल्टा में कनेक्ट कर दिया तीन ओम्स के, तो इसका इक्विवेलेंट वैल्यू कितना होगा ब्रांच का स्टार कनेक्शन में। मैंने इसका शॉर्टकट ट्रिक भी आपको बता दिया, ठीक है। देखिए अगर हम लोग डेल्टा टू स्टार करें, इसका तीन वैल्यू, इसका थ्री वैल्यू, इसका थ्री वैल्यू, इसका कितना हो जाएगा वन ओम्स, वन ओम्स और वन ओम्स। सिमिलर अगर आपको स्टार का वैल्यू गिवन रहता है और डेल्टा में पूछा रहता है तो इसको हम लोग सिंपली मल्टीप्लाई कर दिया रहता है थ्री से, वन ओम्स है इसको मल्टीप्लाई कर देना थ्री से, ठीक है। डेल्टा टू स्टार जा रहे तो डिवाइड बाय थ्री करना, ठीक है, डिवाइड बाय थ्री करना। और अगर हम स्टार टू डेल्टा जा रहे हो तो मल्टीप्लाइड बाय थ्री करना। यहाँ पे कंडीशन क्या होती है, तीनों पे रेजिस्टेंस इक्वल होने चाहिए, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The ratio of sum of individual maximum demands to the maximum demand of the whole system under consideration is called as, इसको हम लोग कहते हैं diversity factor and it is always greater than one. It is ratio of individual maximum demand to the maximum demand on the power system. आपको इसका ग्रेटर देन वन क्यों रहता है मैं समझा दूं। जो इंडिविजुअल मैक्सिमम डिमांड रहती है वो हमेशा ज़्यादा रहती है as compare to the maximum demand of the whole system, इसलिए diversity factor is always greater than one, important है, ध्यान में रखिएगा, ओके। और ये इसको ये किसके लिए यूज़ किया जाता है ये भी काफ़ी बार आपको ध्यान में रखना होगा बीइंग एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। तो ये basically plant capacity of the plant equipment को, कैपेसिटी ऑफ प्लांट इक्विपमेंट को जानकारी रखने के लिए हम लोग इसको डाइवर्सिटी फैक्टर को यूटिलाइज करते हैं, ठीक है, इसको यूज़ करते हैं। Which of the following is equivalent to the Boolean, equivalent to the Boolean function, ठीक है। यहाँ पे बुलियन फंक्शन हमने यहाँ पे मेंशन करना भूल गए, x dash x bar x bar plus y, इस बुलियन फंक्शन का इक्विवेलेंट फंक्शन क्या होगा हमें क्वेश्चन में पूछा गया। तो अगर हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, x dash x dash plus y, तो क्या हो जाएगा हमारे पास x dash plus x dash into Y, ठीक है। इसको हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे, एक्स बार बार भी हम लोग इसको कंसिडर, कंसिडर कर सकते हैं, दैट मीन्स नॉट, ठीक है, और इसका वैल्यू हो जाएगा 1, that means X bar plus X dash into Y. तो हम लोग इसको हम लोग इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, इसको कॉमन कर सकते हैं X dash one plus Y. तो आपको ये one plus Y Y one plus Y मतलब कितना हो जाएगा, इसका वैल्यू 1 हो जाएगा, ठीक है। और ये लॉ कौन सा रहता है, ये रहता है हमारा नल लॉ। तो इस लॉ के द्वारा हमारा जो वैल्यू आएगा फाइनल वो आएगा सिंपली एक्स डैश। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस इक्वेशन फंक्शन का हमारा जो फाइनल वैल्यू रहेगा, ठीक है, ये वो रहेगा हमारा simply X dash. I hope आपको समझ में आएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट लॉ है, आइडेंटिटी लॉ, नल लॉ, ये सारे इंपॉर्टेंट लॉज, इसके एंड फॉर्म्स और फॉर्म, इससे काफ़ी अच्छे तरीके से हमने लॉजिक गेट के जो हमारा सेशन था उसमें मैंने आपको समझा दिया है, वो प्लीज़ जाके देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी सेशन मैं आपको मार्कअप कर दूंगा। तो ये अभी तक का जो टेबल है ये आपको फिलहाल के लिए ध्यान में रखना होगा। तो deflecting torque in analogue measurement device is what. Deflecting torque रहता है एनालॉग मेजरमेंट डिवाइस में, वो क्या रहता है, वो रहता है directly proportional to the current through the coil. जो एनालॉग मेजरमेंट के लिए जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क रहता है हमारा टी डी जिसको हम लोग कहते हैं, वो रहता है proportional to the current through the coil. जितना करंट फ्लो होगा उस कॉइल में से उतना ही हमारा डिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। ऑप्शन बी इसका आंसर था। The group of related web pages is web pages forms. देखिए ग्रुप जो रहता है वेब पेजेस का वो क्या फॉर्म करता है, हमारी वेबसाइट, ठीक है। रिलेटेड वेब पेजेस के लिए हम अगर different different web pages group कर दिया तो एक हमारा वेबसाइट उसमें तैयार हो जाता है, ठीक है। वर्ल्ड वाइड वेब हम लोग, अ, ध्यान में रख के उसको हम लोग कहते हैं। मो रिले इज व्हाट. देखिए काफ़ी बार ऐसा क्वेश्चन में पूछा गया, मो रिले जो है ये हमारा voltage distant directional relay, it is a voltage distant directional relay, important है, ध्यान में रखिएगा। काफ़ी, अ, ये इंपॉर्टेंट और ये काफ़ी बार बेसिक सा क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है। इंपिडेंस रिले क्या रहता है हमारा, voltage resistant over current relay, ठीक है, ये ध्यान में रखना, वोल्टेज रेजिस्टेंट, ठीक है, ओवर करंट रिले रहता है इंपिडेंस रिले, ठीक है। मो रिले क्या है, वोल्टेज डिस्टेंट डायरेक्शनल है, इंपिडेंस क्या है, वोल्टेज डिस्टेंस है बट वो ओवर करंट है। हमारा रिएक्टेंस, रिएक्टेंस क्या है, वो ओवर करंट रिले है विथ डायरेक्शनल रेजिस्टेंट है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी। Next question is question number 43। Resistance and resistance and inductance and capacitance are connected in a series. उसका वैल्यू हमारे पास गिवन है, तो हमारे पास नेट रिएक्टेंस कितना है सर्किट में पूछा गया। देखिए एक रेजिस्टेंस है, एक इंडक्टेंस है और एक कैपेसिटेंस है, सॉरी सीरीज में कनेक्टेड है। इसका वैल्यू कितना है 20, इसका वैल्यू है 30 और इसका 10 है। तो नेट इंपिडेंस रिएक्टेंस हमारा कितना हो जाएगा, ये कैसे सेशन में पूछा गया। तो अगर हम लोग फाइंड आउट करना चाहते हैं सीरीज आर एल सी सर्किट में, तो नेट इंपेडेंस हम लोग किस तरीके से निकालते हैं, Z equals to under root of R square plus X L minus X का होल स्क्वायर, करेक्ट। तो नेट रिएक्टेंस हम लोग किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं, X equals to mod of X L minus X C, इसमें हम लोग वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते थे, ठीक है। मॉड ऑफ एक्स एल कितना है, थर्टी माइनस टेन, तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी ओम्स, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। Next question is question number 44, which of the following is valid identifier name as per the naming rules of C language. इसमें से कौन सा एक वैलिड आइडेंटिफायर हो सकता है, ठीक है। देखिए ध्यान में रखिएगा, सी लैंग्वेज पे भी अगर आपको सेशन चाहिए तो मैं सेशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा before your examination, so that आप इसमें से अच्छी तरीके से मार्क स्कोर अप कर सको। सी लैंग्वेज में आइडेंटिफायर जो रहते हैं वो नेम्स गिवन रहते हैं, जो कि गिवन रहते हैं, ठीक है। वेरिएबल्स को, वेरिएबल्स को गिवन रहते हैं, कांस्टेंट को या फिर फंक्शंस, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऐसा जो वैलिड आइडेंटिफायर रहेगा, ठीक है, तो वो रहेगा हमारा रिमाइंडर फोर। इस रिमाइंडर फोर में ये हमारा आइडेंटिफायर है, ठीक है। फोर्टी फाइव यू एस डी क्या रहेगा, ये आइडेंटिफायर नहीं हो सकता क्योंकि ये हमारा नंबर से स्टार्ट होता है और आइडेंटिफायर और यहाँ पे स्पेस भी है तो ये नहीं रह सकता। फाइनल डैश एग्जामिनेशन क्या है, इसमें हमारे पास डैश है तो ये भी हमारा आइडेंटिफायर हम लोग उसको नहीं कर सकते। रिमाइंडर फोर हमारा एक आइडेंटिफायर हो सकता है, फोर्टी फाइव परसेंट भी नहीं रह सकता क्योंकि यहाँ पे नंबर से स्टार्ट हो रहा है और हमारे पास स्पेस भी यहाँ पे गिवन है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Which of the following logic gates provides the output as a one when both inputs are different? देखिए इसमें से कौन सा ऐसा लॉजिक गेट है जो हमारा आउटपुट वन प्रोवाइड, प्रोवाइड करेगा जब हमारा दोनों भी इनपुट डिफरेंट रहेगा। तो सिंपल है, एक्सॉर गेट के लिए कल ही मैंने आपको बताया था, सेम क्वेश्चन उन्होंने डिफरेंट लैंग्वेज में पूछा गया। Zero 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 one one zero one one, ये अगर हमारे पास इनपुट होता है एक्सॉर गेट के, आउटपुट क्या आएगा हमारे पास पूछा गया, कुछ इस तरीके से एक्सॉर गेट बनता है। यहाँ पे एक लाइन रहती है, हालांकि हम लोग फिर से बना लेते हैं, देखिए मैं बताता हूँ, कुछ इस तरीके से लाइन ये होता है, ठीक है। इनपुट हो गया और ये हो गया हमारा आउटपुट, ये ए बी, ये ए इनपुट हो गया, बी इनपुट हो गया। तो इसमें इसका ज़ीरो ज़ीरो रहता है, दोनों भी अगर हमारे पास सेम है तो, और वन ज़ीरो वन या फिर वन ज़ीरो के लिए वन ये आउटपुट रहता है। दैट मीन्स क्वेश्चन में ही पूछा क्या है, which of the following logic gate provide output one when both inputs are different. जब दो इनपुट डिफरेंट है, देखिए दोनों भी इनपुट डिफरेंस है, तभी जाके हमारा आउटपुट वन आ रहा है। तो ये हो गया हमारा आउटपुट, ये हो गया हमारा एक्स और गेट, ठीक है। आउटपुट एक्सप्रेशन ध्यान में रखना होगा, वाई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ए एक्स और को कैसे लिखते हैं मैंने आपको बताया था, प्लस के ऊपर एस अराउंड बी, ये हो गया हमारा एक्स और। एक्स नॉर अगर पूछा गया तो ये भी ध्यान में रखना होगा, डॉट के ऊपर इस तरीके से राउंडेड सर्कल रहता है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं एक्स नॉर, ध्यान में रखना होगा।
Two resistors of 40 and 40 ohms are connected in a series. Wire of negligible resistance is connected in a shunt across their combination. The effective resistance will be zero. Simple है, ठीक है। दो रेजिस्टेंस अगर हमारे पास 40 40 ओम के हमने सीरीज में कनेक्ट कर दिए और एक निग्लिजिबल रेजिस्टेंस का वायर जो हमने उनके शंट में कनेक्ट कर दिया उस केस में, ठीक है। ये हो गया हमारे पास 40 और ये हो गया 40, एक हमने शॉर्ट पे कनेक्ट कर दिया तो डायरेक्टली शॉर्ट ही हो गया, तो इसका नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, सी, ऑप्शन सी को और जीरो हो जाएगा नेट रेजिस्टेंस, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। देखिए क्वेश्चन इतना बड़ा पढ़ के आपको अगर समझ में आ जाता है तो क्वेश्चन के ऑप्शंस में आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। अगर हमने इन दोनों भी सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए देखिए समझा देता हूँ, इसके निग्लिजिबल रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस अगर हमारा काफ़ी कम है, इसके शंट में अगर हमने कनेक्ट कर दिया तो ये तो शॉर्ट हो गया, इसका कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं है, तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखते हैं हमारा next question, an energy meter is what. एक एनर्जी मीटर हमारा इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट रहता है। काफ़ी बार ये बेसिक्स क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए 2019 का ये जो PSPCL का पेपर है हमें थोड़ा ईजी लगा, एक्सेप्ट इसमें अगर हम लोग कंप्यूटर के पोर्शन को छोड़ देते हैं तो ठीक है। कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चंस उन्होंने काफ़ी ट्रिकी यहाँ पे मेंशन किए थे, बट हालांकि जो बाकी क्वेश्चंस था क्वेश्चन पेपर ये थोड़ा ईजी लेवल का हमें लगा एज पर माई एनालिसिस, ठीक है। हालांकि कुछ क्वेश्चन इसमें ट्रिकी क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, बट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं, उन्होंने हर एक टॉपिक में से क्वेश्चन आपको पूछे हैं, ठीक है। तो एनर्जी मीटर क्या रहता है हमारा, इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट रहता है, क्योंकि इंटीग्रेटिंग क्या रहता है, क्योंकि टाइम के साथ चलता है। आपको पता ही होगा हमारा कितना वैट कंजम्पशन है हुआ है, टाइम के साथ ही तो इंटीग्रेट करके हमें एनर्जी मीटर हमारा कंजम्पशन बताता है ना। तो यह हो गया हमारा इंटीग्रेटेड इंस्ट्रूमेंट। इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट कभी भी भूल के मार कर, मार करके मत आना। इंटीग्रेटिंग इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट हमारे पास उसमें वोल्टेज, वोल्ट मीटर, एमीटर, ये वाट मीटर ये उसमें इंक्लूडेड रहते हैं, बट इंटीग्रेटिंग में हमारा एनर्जी मीटर रहता है, ध्यान में रखिएगा। It is advisable to start a DC series motor with some load to. देखिए डीसी सीरीज मोटर को हम लोग कभी भी नो लोड पे स्टार्ट नहीं करते क्योंकि वो डेंजरसली हाई स्पीड अटेन कर ली थी इस ग्राफ के अनुसार। आपको पता ही होगा टॉर्क वर्सेस जो स्पीड रहता है, ठीक है। तो हम लोग इनिशियली जो उसका टॉर्क इनिशियली लो स्पीड पे है उसका टॉर्क काफ़ी हाई रहता है और काफ़ी डेंजरसली हाई स्पीड पे वो टॉर्क इनिशियली जो रहता है टॉर्क अगर हमारा नो लोड पे है तो टॉर्क कितना रहेगा, कम रहेगा, ठीक है। तो उसका स्पीड काफ़ी हाई रहेगा इस पॉइंट पे, तो हम लोग इसीलिए कुछ लोड हम लोग डीसी सीरीज मोटर पे अप्लाई करते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जाएगा, सो that हम लोग उसकी स्पीड को लोड स्पीड को लिमिट कर सकें, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। If a memory has a 10 address line and the size of each addressable location is 4 bytes, then the what is the maximum storage capacity of the memory? तो उस केस में हमारा मैक्सिमम मेमोरी आ जाएगा 4 किलोबाइट। अगेन ये इसका क्वेश्चन है, हमारे पास मैक्सिमम स्टोरेज कैपेसिटी कितना रहेगा, 4 into two raised power ten, तो 4 के बी का हमारा मैक्सिमम स्टोरेज साइज रहेगा, ठीक है।
Which of the following property of an algorithm states that an algorithm must terminate after the certain number of steps? तो ये फाइनाइटनेस की प्रॉपर्टी रहती है, ठीक है। एक सर्टन स्टेप्स के बाद जो हमारा बताता है कि जो एल्गोरिदम है वो टर्मिनेट होना चाहिए, इसको हम लोग कहते हैं फाइनाइटनेस। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। देखिए हम लोग जानबूझ के सेशन को क्विकली समझने की कोशिश करें सो that हमें सेवेंटी क्वेश्चन से एक ही सेशन में हम लोग कवर कर सकें, क्योंकि हम लोग बाकी का जो रेगुलर क्लासेस रहते हैं उसमें हम लोग काफ़ी डिटेल में मैं एक ही क्वेश्चन आपको समझाता हूँ। ये प्रीवियस क्वेश्चन है, ठीक है, जस्ट फॉर आपके कन्वीनियंस के लिए हम लोग इसको अपलोड कर रहे हैं आपको समझाने के लिए, ठीक है। Next question is a galvanometer with full scale deflect full scale current of ten milli ampere has a resistance of thousand ohms, multiplying power कितना रहेगा, ठीक है, of a shunt with a galvanometer is what, ठीक है। अगर हमारे पास हंड्रेड ओम्स का शंट है तो मल्टीप्लाइंग पावर कितना रहेगा, हमें क्वेश्चन में पूछा गया। तो इस केस में I am का वैल्यू गिवन है, I am का वैल्यू है टेन मिली एम्पियर। I am क्या रहता है देखिए हमारा, वो रहता है हमारा meter current, okay. R S H का वैल्यू गिवन है, वो है हमारे पास हंड्रेड ओम्स का, ठीक है, शंट का। और आर एम का वैल्यू गिवन है हमारा थाउजेंड, ठीक है। और आर एम क्या रहता है, ये रहता है हमारा, ठीक है, ये रहता है हमारा मीटर रेजिस्टेंस। तो आपको फॉर्मूला पता ही होगा, आर एस एच क्या होता है, it is equals to R M upon M minus one. तो मल्टीप्लाइंग पावर हमें एम का वैल्यू निकालना है, इसमें हम लोग वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। ये कैसा हो जाएगा, hundred equals to thousand upon M minus one, तो M minus one will be ten, ठीक है, एम का वैल्यू आ जाएगा इलेवन। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब मैं आपको दो चीज़ें बता देता हूँ इससे रिलेटेड, ठीक है। वोल्ट मीटर का जो रेंज एक्सटेंशन करना है हमें, तो हम लोग एक सीरीज़ में उसके हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते हैं, ठीक है, जिसका वैल्यू रहता है हाई। और अगर हमारे पास current that means current measurement के लिए जो एमीटर रहता है उसका अगर हमें रेंज एक्सटेंड करना होगा तो लो वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस उसके मीटर के इसमें हम लोग कनेक्ट करते हैं, ठीक है। लो वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस हम लोग पैरेलल में, दैट मीन्स शंट में हम लोग उसको कनेक्ट करते हैं। दैट मीन्स रेंज एक्सटेंशन के लिए करंट मेजरमेंट करंट मेजरमेंट के लिए जो मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट के लिए एक रेजिस्टेंस क्या कनेक्ट किया जाता है पैरेलल में शंट में, जो कि हमारा कॉइल रेजिस्टेंस है, जो हमारे कॉइल रेजिस्टेंस के अक्रॉस में रहता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखने की। वोल्ट मीटर में रेंज एक्सटेंशन के लिए हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस हम लोग सीरीज में कनेक्ट करते हैं, उसी के अपोजिट होता है एमीटर में। Which of the following statements related to the Boolean algebra is false? तो इन चारों स्टेटमेंट में से कौन सा बुलियन अलजेब्रा का स्टेटमेंट फॉल्स है? तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए इसमें आइडेंटिटी लॉ, एब्सॉर्प्शन लॉ और कॉम्प्लीमेंट लॉ इसको हम लोग यूज़ करके इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अगर इसको हम लोग ये करते हैं x ended with x bar plus x bar into y is equals to one, तो इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो एल एच एस क्या हो जाएगा इस केस में, x ended with X bar. इस कंप्लीटली इक्वेशन का क्या आ जाएगा, एक्स बार आ जाएगा। एब्सॉर्प्शन लॉ से क्या होता है आपको पता ही होगा, एब्सॉर्प्शन लॉ ये है ultimately A plus A ended with B का वैल्यू रहता है ए। ये आपको लॉस पता होना चाहिए तभी, तभी जाके आप इसको क्विकली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और आपको पता है ये अगर हमारा इस इक्वेशन एक्सप्रेशन का कुछ इस तरीके से आया, ठीक है, तो X ended with X bar आपको पता होगा क्या होता है, वो जीरो रहता है, बट यहाँ पे राइट हैंड साइड में वन गिवन है तो ये हमारा फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा। इसी तरीके से आप बाकी रिमेनिंग ऑप्शंस को भी क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। Next question is for the same voltage drop increasing the voltage of a distributor n times is what. अगर हमारे पास सेम वोल्टेज ड्रॉप है, अगर हम लोग इंक्रीज करते हैं वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन का एन टाइम्स तो हमारा रिड्यूस हो जाता है cross sectional area by n times. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हमारे पास सेम वोल्टेज ड्रॉप है तो हम लोग वोल्टेज ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूटर को अगर हम लोग इंक्रीज करते हैं एन टाइम्स तो उसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया कंडक्टर का वो भी एन टाइम्स ही हमारा कम हो जाता है, ठीक है। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 54, shunt reactors are needed. देखिए शंट रिएक्टर हमें कब ज़रूरी रहते हैं, जब हम लोगों को रिसीविंग एंड वोल्टेज एक लाइट लोड पे, that means shunt reactors are needed to bring down the receiving end voltage. Receiving end voltage को हम लोग कम करने के लिए लाइट लोड के लिए हम लोग लाइट लोड पे हम लोग शंट रिएक्टर के, शंट रिएक्टर का यूज़ करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको फेरेंटी इफेक्ट ये सारी चीज़ें भी आपको पता होगी, उसमें ये कंडीशंस होती है, ठीक है। सो that उस फिनोमेना को हम लोग ध्यान में रखते समझ सकते हैं कि जो रिसीविंग एंड वोल्टेज है लाइट लोड पे उसको कम करने के लिए शंट रिएक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। Next question is one henry pure inductor, एक प्योर इंडक्टर है वन हेनरी का, करंट कैरी कर रहा है इसमें थ्री एम्पियर्स का, थ्री एम्पियर्स का वन हेनरी का इंडक्टर है, तो कितना एनर्जी स्टोर करेगा, सिंपल है, इसका फॉर्मूला ध्यान में रखना होगा, E is equal to half L I square हो जाएगा, half multiplied by L inductance कितना वैल्यू है वन, करंट का वैल्यू कितना है थ्री स्क्वायर नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे nine upon two that means three into three, nine upon this two will be four point five watt, नहीं फोर पॉइंट फाइव जूल हो जाएगा। देखिए हमने भी यहाँ पे गलती कर, गलती से आपको बता दिया, यहाँ पे जनर एनर्जी बोला गया, एनर्जी का ही फॉर्मूला गया। इस टाइप के मिस्टेक्स काफ़ी काफ़ी बार यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं। देखिए हमने भी यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव वैट करके हम लोग सेलेक्ट कर रहे थे, but it is not a correct option. आपको पता होना चाहिए जो एनर्जी हमने आपको बताया था, जो करेक्ट ऑप्शन है वो हमारा ऑप्शन डी फोर पॉइंट फाइव जूल, ठीक है। इस तरीके से गलती काफ़ी बार हम लोग कर लेते हैं। एनर्जी यहाँ पे पूछी गई है, एनर्जी कितना हमारे पास एनर्जी इसमें स्टोर रहेगा, तो फोर पॉइंट फाइव जूल्स रहेगा, ठीक है, नॉट यहाँ पे वाटेज पूछा गया। सिमिलरली आपको हमारे पास कैपेसिटर का भी पूछा गया तो हाफ सी वी स्क्वायर, वो भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है। Next question is question number 56, which of the following statement related to the C language are false. इसमें से कौन से सी लैंग्वेज से रिलेटेड स्टेटमेंट फॉल्स है, तो दोनों भी इसमें से जो स्टेटमेंट्स है हम लोग एक बार पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है।
Both INT and unsigned INT variables can store exactly same range of values. नहीं, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। इंट और अनसाइंड इंटीजर वेरिएबल्स हम लाइक दोनों भी exactly same range of values को स्टोर नहीं करते। वेरिएबल जो है हमारे सी लैंग्वेज cannot be declared as a logic double, but ये भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Both 1 and 2 all are incorrect, false. Next question is question number 57. A 1 kVA 230 volt 50 hertz single phase transformer has a eddy current loss of 30 watts. The eddy current loss when the transformer is excited by a DC source of a same voltage will be what? देखिए हमारा एडी करंट लॉस कितना होगा जब हमारा ट्रांसफार्मर एक्साइट किया जाएगा डीसी सोर्स से सेम वोल्टेज के लिए, वो कितना हो जाएगा, वो होगा 0 वैट। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए एडी करंट लॉस का फॉर्मूला क्या है, K A times of B M square multiplied by F square. That means eddy current loss is directly proportional to the supply frequency. और डीसी सोर्स के लिए बोला गया यहाँ पे, डीसी सोर्स के लिए फ्रीक्वेंसी कितना रहता है, 0, करेक्ट, क्योंकि आपको पता होगा उसमें फ्रीक्वेंसी नहीं रहता है, तो इसलिए एडी करंट लॉस हमारा 0 हो जाएगा। That means आपसे, आप इससे ये कंक्लूड कर पा रहे हो कि that means eddy current losses are frequency dependent losses, ठीक है। Next question is question number 58. In a power transformer copper losses occur in. Power transformer में जो कॉपर लॉसेस होते हैं वो किस कहाँ पे ऑकर होते हैं, वो वाइंडिंग में रहते हैं। कॉपर लॉसेस कहाँ पे रहते हैं, वाइंडिंग्स में रहेगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Ideal voltage source has a dash source resistance, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइडियल वोल्टेज सोर्स का 0 हमारा सोर्स रेजिस्टेंस रहना चाहिए। और अगर हमारे पास प्रैक्टिकल करंट सोर्स है तो प्रैक्टिकल करंट सोर्स का जो हमारा रेजिस्टेंस है वो इन्फाइनाइट रहता है। It should be have a high resistance और लो कंडक्टेंस, इसको हम लोग कह सकते हैं। ओके, आइडियल करंट सोर्स का जो इन्फा रेजिस्टेंस रहता है वो इन्फाइनाइट रहता है, और आइडियल सॉरी आइडियल करंट सोर्स का जो रेजिस्टेंस रहता है हमारा इन्फाइनाइट रहता है, और आइडियल वोल्टेज सोर्स का जो रेजिस्टेंस रहता है वो हमारा जीरो सोर्स रेजिस्टेंस उसका रहता है। दोनों भी ध्यान में रखिएगा, करंट सोर्स का इन्फाइनाइट और वोल्टेज सोर्स का जीरो, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। Ideal current source has a infinite resistance and infinite resistance equals to the zero conductance. Infinite resistance है तो हमारा कंडक्टेंस कितना है, ठीक है, जीरो हो जाएगा करंट सोर्स के लिए, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। देखते हैं हमारा next question, question number 60। A capacitor start motor, if C1 is a capacitor capacitance required for the best starting torque and C2 is the capacitance required for the best running characteristics, then is what? अगर हमारे पास कैपेसिटर स्टार्ट मोटर में एक C1 capacitance है जो कि हमारे पास स्टार्टिंग टॉर्क के लिए बेस्ट है और C2 जो है हमारा वो है हमारा बेस्ट रनिंग कंडीशंस के लिए, तो हमारा C1 जो है वो लार्ज होना चाहिए then compare to the C2। ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। कैपेसिटर स्टार्ट रन मोटर में क्या रहता है, दो कैपेसिटर रहते हैं, जिसका स्टार्टिंग कैपेसिटर रहता है, ठीक है, उसका जो वैल्यू रहता है वो रहता है हाई और वो शॉर्ट टाइम रेटेड रहता है, और रनिंग कैपेसिटर जो रहता है उसका वैल्यू लो रहता है, ठीक है, और वो लो, लॉन्ग टाइम रेटेड के लिए रहता है। और उसका शॉर्ट स्टार्टिंग कैपेसिटर हमारा कौन से मटेरियल से मेटल बनाया रहता है, वो इलेक्ट्रोलाइटिक। और जो कैपेसिटर सी टू जिसको हम लोग कहते हैं वो रहता है हमारा ऑयल फील्ड पेपर। ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा guys. Next question is question number 61। देखिए अगर आपको आज का सेशन समझ में आया होगा तो सेशन को लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ शेयर करिए। और जिन स्टूडेंट्स ने हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज़ कंसिडर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और मैं आपको इसी तरीके से सेशन आपको प्रोवाइड करा दूँगा। देखिए जिस टाइप का आपका रिस्पॉन्स रहेगा उसी टाइप के मैं सेशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा। Okay, in earthing salt charcoal etcetera are mixed with the soil too. देखिए अर्थिंग में साल्ट चारकोल हम लोग किसके लिए मिक्स करते हैं, क्योंकि हम लोग रेजिस्टिविटी डिक्रीज करना चाहते हैं सॉइल की। आपने देखा होगा जब आपके घर पे अर्थिंग किया जाता है तो उसके अंदर नमक, चारकोल, कोयला ये हमारा मिक्स किया जाता है, ठीक है। ये एक टाइप ऑफ अर्थिंग की प्रैक्टिस ही है। Which connects consumers terminal to the distribution. Consumer के टर्मिनल को डिस्ट्रीब्यूशन पे कनेक्ट करने के लिए क्या यूज़ करते हैं, सर्विस मेंस। सर्विस मेंस है हमारे पास जो वायर आता है हमारे घर पे उसी को हम लोग कहते हैं सर्विस मेंस, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Which of the following is a combinational logic circuit designed to switch one of a several input lines to a single common output line? देखिए इसको हम लोग कहते हैं मल्टीप्लेक्सर। मल्टीप्लेक्सर में हमारे पास क्या है, सेवरल इनपुट लाइन्स है और एक हमारे पास एक ही आउटपुट है, ठीक है, एक ही आउटपुट है जो हमारा वायर रहता है। तो इसको हम लोग कहते हैं मल्टीप्लेक्सर। मल्टीप्लेक्सर कहते हैं। आप इसको इस तरीके से ध्यान रखते हैं, मल्टीप्लेक्स में आप कभी भी जाते हो तो आपको नंबर ऑफ डिफरेंट शॉप्स आपको मॉल्स में मिलती है, इसको हम लोग कहते हैं मल्टीप्लेक्सर। डी मल्टीप्लेक्सर में एक इनपुट रहता है और मल्टीपल आउटपुट रहते हैं, ठीक है। Next question is question number 64. A moving coil gives a full scale deflection of a 15 ampere milliamperes and has a resistance of a 5 ohms. The value of resistance in a parallel to enable the instrument to read up to 1 ampere is what? एक मूविंग कॉइल है जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन दे रहा है 15 मिली एम्पियर का और जिसका रेजिस्टेंस है 5 ओम्स का। तो हमें वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस पूछी गई जो हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, जो कि सेम इंस्ट्रूमेंट है हमारा रीड कर पाएगा 1 एम्पियर का। वो इसके पहले 15 मिली एम्पियर का रीड कर पा रहा था, अब हमें 1 एम्पियर तक के रीड करने की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सीरीज शंट रेजिस्टेंस लगेगा हमारे पास इंक्रीज करने के लिए इसके रेंज एमीटर की, तो वो कैसे रहेगा, R S H will be equals to R M upon M minus one, correct. तो एम का हमें देखिए आर एम का वैल्यू गिवन है, आर एम का वैल्यू क्या है 5 ओम्स का, ओके। तो हमारे पास जो वैल्यूज़ गिवन है, जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन का वैल्यू गिवन है वो 15 मिली एम्पियर का है, ठीक है। फुल स्केल डिफ्लेक्शन का वैल्यू डायरेक्टली गिवन है और present full scale deflection of current कितना है, 1 एम्पियर्स का है, ठीक है, वो भी वैल्यूज गिवन है। तो हमारे पास एम का वैल्यू कितना हो जाएगा, it will be equal to 1 upon 15 into ten raised power minus three, I hope आपको समझ में आया। Sixty six point six seven ये एम का वैल्यू आ गया, ठीक है, और मल्टीप्लाइंग फैक्टर हो गया। देखिए ये एम का वैल्यू देखिए ये किस तरीके से मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। एम क्या होता है, एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर होता है। इसका वैल्यू किस तरीके से आता है, present F S D upon previous F S D, full scale deflection. Present upon previous कितना, देखिए प्रेजेंट कितना था वन एम्पियर्स का था, और प्रीवियस कितना था, ठीक है, फिफ्टीन मिली एम्पियर का, fifteen into ten और माइनस थ्री करना पड़ेगा, तो इसीलिए इसका वैल्यू है sixty six point six seven. तो हम लोग आर एस एच का वैल्यू निकालेंगे, जो हमने फॉर्मूला देखा, जो कि शंट रेजिस्टेंस हम लोग कनेक्ट करेंगे पैरेलल में, सो that हम लोग वो इंस्ट्रूमेंट से हमारा वन एम्पियर तक का करंट मेजर कर पाए, तो हो जाएगा हमारा five upon sixty six point six six minus one, इसका वैल्यू आता है approximate zero point zero seven six ohm. देखिए मैंने आपको बताया था ये जो शंट रेजिस्टेंस रहता है जो इसके सीरीज में इसके पैरेलल में कनेक्टेड रहता है, इसका वैल्यू हमेशा लो रहता है। ये यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे zero point zero seven six ये वैल्यू इसका आ रहा है। It is a low value of shunt resistance जो कि कनेक्ट करते हैं इस एमीटर के पैरेलल में, सो that हम लोग उसका जो रेंज है वो बड़ा कर बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। Next question is rho is called as the, rho क्या होता है, रेजिस्टिविटी ऑफ अ मटेरियल, ठीक है। आर इज इक्वल टू क्या होता है, rho L by A. Rho का वैल्यू क्या होता है, रेजिस्टिविटी, ध्यान में रखिएगा। Economizer of a steam turbine system is located in the, देखिए जो इकोनोमाइजर रहता है स्टीम टर्बाइन सिस्टम में वो कहाँ पे लोकेट किया जाता है, फीडिंग वाटर सर्किट में उसको लोकेट हम लोग करते हैं। Question number sixty seven, the AC armature winding of alternator operate at the dash. जो एसी आर्मेचर वाइंडिंग है अल्टरनेटर की वो कहाँ पे ऑपरेट होती है, it is it operates much higher voltage than the winding voltage. Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। AC armature winding of alternator operates at a much higher voltage than the field winding voltage, important है। Which of the following high level language supports the concept of a class and object. इसमें से क्लास एंड ऑब्जेक्ट कौन से इसमें रहते हैं, कौन से हाई लेवल लैंग्वेज में रहते हैं, हमारे सी प्लस प्लस में रहते हैं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Three phase synchronous motor needs, देखिए थ्री फेज सिंक्रोनस मोटर के लिए हमें दो सप्लाई की ज़रूरत रहती है। एक तो हो गया थ्री फेज एसी सप्लाई और डीसी सप्लाई, ठीक है, इन दोनों भी सोर्सेज की हमें रिक्वायरमेंट रहती है थ्री फेज सिंक्रोनस मोटर के लिए, जो कि हमारी सिंक्रोनस स्पीड पे रन होती है। Next question and the last question of first session is, ध्यान से देखिएगा, एक ten K V A fifteen hundred five hundred by hundred volts का ट्रांसफार्मर है जिसका रेजिस्टेंस रेफर्ड किया गया हमने प्राइमरी से, जो कि हमारा पॉइंट थ्री है। इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है हमारा ट्रांसफार्मर का जो कि रेफर किया सेकेंडरी का, वो कितना होगा हमें क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। वीपी कितना है हमारे पास फाइव हंड्रेड है और वीएस कितना है हंड्रेड वोल्ट, और आर वन डैश जो कि सब हमें हमारे पास गिवन है, देखिए रेफर टू प्राइमरी इज, ठीक है, रेजिस्टेंस जो रेफर्ड किया हमारा प्राइमरी वो है हमारा पॉइंट थ्री ओम्स का।
तो हमें जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस रहेगा कितना रहेगा ट्रांसफार्मर का जो रेफर किया जाएगा सेकेंडरी का वो कितना रहेगा, 0.3 upon R two dash will be equal to five hundred upon hundred का होल स्क्वायर। इससे आप निकाल पाओगे आर टू डैश, वो आ जाएगा हमारा 0.012 ओहम्स, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये थे गाइस कुछ 70 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर PSPCL-JE के एग्जामिनेशन में पूछे गए थे। I hope आपने प्रीवियस सेशन आपका हमारा जो Shift 1 का पेपर था उसके 100 क्वेश्चंस का सेशन देख लिया होगा, दोनों भी सेशन। आशा करता हूँ आज का सेशन समझ में आएगा। इस सेशन को आप दोस्तों के साथ शेयर करेगा। जो हमारा प्रीवियस सेशन है COACHIFY चैनल पे अपलोड कर दिया आज ही, वो आप यहाँ पे क्लिक करके जाके देख सकते हैं। हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs और COACHIFY पर आप, आप क्लिक करके अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं। TELEGRAM Channel की जो लिंक है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने प्रोवाइड करा दिया। So guys, thanks for watching this session and have a nice day.